ये लड़कियां कोरोना कर्फ्यू के दौरान शहर घूमने निकली थी। इन्होंने सोचा था कि चलो चलते हैं, जो होगा देख लिया जाएगा। चेहरा काला ना हो इसके लिए चेहरे पर नकाब बांधा और निकल पड़ी शहर की गलियों में चक्कर लगाने, वो भी बिना किसी काम के। फिर क्या था, पुलिस ने देख लिया और शुरू हो गई उठक बैठक। आपने अभी तक देखा होगा कि पुलिस अगर लड़कों को फिजूल में घूमते हुए देखती है तो उनसे उठक बैठक लगवाती थी और लड़कियों को समझाकर भेज दिया करती थी। लेकिन MP POLICE ऐसा नहीं करती है, वो सबको बराबर का अधिकार देती है। कहते हैं ना कि लड़का लड़की एक समान, तो Madhya Pradesh की पुलिस इसी बात का पालन कर रही है। दरअसल ये तस्वीर है Madhya Pradesh के ASHOK Nagar की, जहां पुलिस लॉकडाउन का उल्लंघन कर फिजूल में बाहर घूमने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। पुलिस सिर्फ ऐसा लड़कियों के साथ ही नहीं कर रही, बल्कि जो भी बेकार में घूमता मिला उसकी जमकर खातिरदारी हो रही है। सुने इस मामले पर पुलिस का क्या कहना है।
ASHOK Nagar द्वारा कोरोना कर्फ्यू के मद्देनजर व्यापक सख्ती के निर्देश दिए गए थे, जिसके पालन में श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा शहर की सभी मोहल्लों को एक साथ भ्रमण करने के लिए एवं गली कूचों में जो भी हाथ ठेले या दुकानें जो भी खुली पाएं सख्ती से बंद कराने का आदेश दिया गया। इसके पालन में हम सभी अधिकारी कर्मचारियों द्वारा श्रीमान के निर्देशन में सभी दुकानें, दो पहिया वाहन एवं चार पहिया वाहन को सख्ती से पालन करने की हिदायत दी गई।
ये कार्रवाई करती चलती रहेगी सर।
ये व्यापक कार्रवाई श्रीमान के निर्देशन में व्यापक कार्रवाई चल।
पुलिस ने लड़कियों को उठक बैठक लगवाने के साथ ही कई लोगों का चालान भी काटा और कई जगहों पर लाठियां भी बरसानी पड़ गई। पुलिस को ऐसा इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि लॉकडाउन के बावजूद भी लोग अपने घरों से बाहर निकल रहे हैं। पुलिस के हजार बार भी मना करने पर लोग पुलिस वालों की नहीं सुन रहे, जिसके बाद पुलिस को मजबूरन ऐसी कार्रवाई करनी पड़ रही है। इस खबर में इतना ही। खबर को लेकर राय क्या है कमेंट कर जरूर बताएं और Madhya Pradesh से जुड़ी तमाम खबरें देखने के लिए देखते रहें VK News MP. धन्यवाद।